जोरदार जोरदार ताली साथ साथ thank you thank you thank you कम से कम तीन बार बोलिए। तीन बार। हाँ इसलिए कि आपको बहुत सारा उपहार मिला हुआ है, जिसमें आपका कोई योगदान नहीं है। आपका योगदान केवल इतना है कि आप जो उपहार मिला है, उसको और बेहतरीन बनाइए। आपका यही काम है कि जो आपको मिला हुआ है फ्रॉम गॉड, वो आप बेहतरीन बनाइए, यही आपका सच्चा धर्म है। First job of your life is to develop your talent. तो जो आपको मिला हुआ है उसको, हर व्यक्ति को कोई न कोई एक स्पेशल चीज मिली हुई है और वो पहचाने और उसको अच्छा बनाए, बेहतरीन बनाए, जितना हो सकता है उतना बढ़िया बनाए, वही उसका पहला काम है, फर्स्ट काम। और अगर नहीं बनाओगे तो उसकी सजा भी आपको मिलेगी। क्रोसिन खरीदने के लिए पैसे नहीं रहेंगे। तो इसलिए आपको सच्ची सच्चा काम आपका है कि जो आपके पास है उसको पहचानिए और उसमें बेहतर से बेहतर, बेहतर से बेहतर बनिए। अब आप देखिए, आपके आज का जो टर्न है, रोज आना थोड़ा थोड़ा सा कुछ न कुछ कराया जाता है। अगर आप इसको, इसको यहाँ पर बैठ करके और यही थोड़ा थोड़ा सा आप करते रहें और घर में करते रहें थोड़ा थोड़ा सा, तो एक दिन ऐसा होगा कि आप महान लोगों में शामिल हो जाएंगे, बड़े लोगों में शामिल हो जाएंगे। तो इसको करिए। तो आज का जो टर्न है वो है Mindfulness meditation. तो आपको बराबर बताया हुआ है, माइंडफुल माने होता है सचेत, माइंड माइंडफुलनेस अर्थात जागृत अवस्था में, सचेतावस्था में मेडिटेशन करना। तो मेडिटेशन अनेक प्रकार के होते हैं, भिन्न भिन्न लोगों के भिन्न भिन्न होते हैं, लेकिन ये साइंटिफिक वे से ये उन लोगों के लिए बनाया गया है जो दुनिया में कुछ महान करना चाहते हैं। बाकी लोग तो बैठ करके और मेडिटेशन करते हैं, अनेक प्रकार का दिया हुआ है, ढूंढने जाओ किताब तो तुमको इतने लोग मिल जाएंगे मेडिटेशन पर लिखने वाले कि तुम सारी किताब नहीं खरीद सकते। जितने भी संत महात्मा हैं, बड़े बड़े हैं, सब मेडिटेशन पर किताबें भरमार बनी हुई हैं।
लेकिन सबसे बेहतरीन जो बनाया गया आदमी को उन्नति के लिए वो माइंडफुलनेस है, क्योंकि सचेत होकर के मेडिटेशन करना। तो Mindfulness meditation क्यों? क्योंकि आप विद्यार्थी हैं और विद्यार्थी होने के बाद आप जॉब में जा सकते हैं, आप डॉक्टर बन सकते हैं, आप इंजीनियर बन सकते हैं, आप आईएएस हो सकते हैं, आप मुंसफ जज हो सकते हैं, आप वकील हो सकते हैं, आप जो चाहें, जो आप चाहते हैं, जो आपका मन करे उसमें जा सकते हैं। तो फिर इस दुनिया में आप बाइक चलाते हैं, आप कार चलाएँगे, आप एरोप्लेन ले कर सकते हैं और हेलीकॉप्टर उड़ा सकते हैं, ये सारा काम आप कर सकते हैं। तो उस समय आपको कंसंट्रेट रहना बहुत ज़रूरी है। अब ये बाइक जो चलाते हैं बच्चे हैं, तो जो एक्सीडेंट कितनी अवस्था में ज़्यादा होता है, ये ज़्यादा से ज़्यादा पंद्रह अठारह साल के बाद ही उनको लाइसेंस मिलता है। भाई भारत है, कहीं कोई भी चला ले, तो अट्ठारह साल के बाद मिलता है। तो एक्सीडेंट ज़्यादा से ज़्यादा तीस साल, पैंतीस साल, पच्चीस साल के अंदर वालों से होता है। क्यों? क्योंकि एज होती है रोमांटिक, और ये चलाते हैं गाड़ी और सोचते हैं कुछ और, पता चला अपने तो गए ही, दूसरे को ले बैठे। अगर कहीं भैंस से और किसी जानवर से टकरा गए तब तो चलो ठीक है, और कहीं आदमी से टकरा गए तो अपने तो जाएंगे ही जाएंगे, दूसरे को भी ले जाते हैं। तो वो माइंडफुल नहीं रहते हैं, उनको आदत नहीं है माइंडफुल रहने की। तो माइंडफुलनेस के लिए, क्योंकि आप विद्यार्थी हैं, आगे चल कर के पता नहीं कहाँ पहुँचेंगे, किस जगह पहुँच जाएंगे, क्या क्या करना पड़ेगा आपको, और सबसे ज़्यादा तो इसी में है, ये ज़िंदगी बनाने वाली चीज़ है। तो Mindfulness meditation किस लिए है? तो ये टू काम your mind, इसको शांत कर देना, माइंड को शांत करना, क्योंकि माइंड में हमेशा dot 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 तमाम प्रकार की चीजें चलती रहती हैं और एक जगह फोकस नहीं रहता है। तो Mindfulness meditation कि आपका माइंड शांत हो जाए, शांत रहे, दिमाग आपका ठंडा हो जाए, काम एंड कूल उसे कहते हैं। और एंजाइटी, वरी, Worries, anxieties, worries, stress, tension, ये सॉरोफुलनेस, जैसे डिप्रेशन, डिप्रेशन को हिंदी में अवसाद बोलते हैं, मुझे लगता है उससे भी ज़्यादा कठिन है ये अवसाद, माने ये दुख के कारण होता है। जैसे दुखी आप हो जाते हैं, चिंतित हो जाते हैं, तो और इतना ज़्यादा दुखी जब हो जाएंगे तो चले जाते हैं अवसाद में, और अवसाद में जाने के बाद यही मन करता है अब ज़िंदगी बेकार है और ज़िंदगी को हम छोड़ दें, और लोग आत्महत्या कर लेते हैं। ये भी पैंतीस साल की अवस्था वाले ज़्यादा करते हैं, ऊपर जाने के बाद समझदार बन जाते हैं। तो आपको एंजाइटी, ये चिंता, चिंता आपको है कि पता नहीं पे, पास होऊंगा कि फेल होऊंगा, पता नहीं नौकरी मिलेगी कि नहीं मिलेगी, पता नहीं ज़िंदगी में क्या होगा क्या नहीं होगा। तो वो जो चिंता होती है ये बहुत खतरनाक होती है, बहुत खराब होती है और आपको पढ़ने नहीं देगी। केवल इतने देख लो कि अगर कोई चीज़ आपको जल्दीबाजी में करना है, अभी देर होने लगे तो पता चला कुछ न कुछ भूल जाओगे। देर होने लगे, अब आपने घड़ी देखा, अरे देर देर हो गया, देर हो गया, वो बस छूट जाएगी, बस छूट जाएगी, अब पता चला कुछ न कुछ आप घर में भूल जाएंगे। कोई चीज़ याद करना चाहेंगे आपको याद नहीं होगा, मिस हो जाएगा। तो ये इतना खतरनाक है। तो इतना जो खतरनाक है, एंजाइटी, वरीज, ये सब चिंता है, स्ट्रेस, तनाव, तनाव आपके अंदर है, स्ट्रेस में रहते हैं, टेंशन में रहते हैं। लोग कहते हैं बड़ा टेंशन रहता है। आजकल तो हमारे देश में आम भाषा हो गई है, किसकी? टेंशन की। टेंशन की आम बात हो गई है। किसी से पूछो, जो महिलाएं नहीं पढ़ी लिखी हैं वो भी बोलती हैं कि आजकल बहुत टेंशन है। अब वो टेंशन की मीनिंग जानती है कि नहीं जानती है, लेकिन बोलेंगे टेंशन बहुत है। और जब मना करेंगे हम तो अब क्या मना करेंगे ऐसे लोगों को, क्या मना करना है, सुन लेना है। बहरहाल तो <clears throat> tension, stress ये आपके विकास में बाधक है, आपको अस्वस्थ बनाता है। केवल स्ट्रेस में रहने वाला, स्ट्रेन में रहने वाला, एक शब्द और है स्ट्रेन, यही मीनिंग है उसकी भी, स्ट्रेन।
स्ट्रेन, तनाव जिसे कहते हैं। इतने शब्द हैं, स्ट्रेन, तनाव। जैसे किसी चीज़ की खींचो ऐसे तो उसमें तनाव पड़ता है। तो जब हमारे माइंड में स्ट्रेन रहता है तो ये घातक होता है। तो स्ट्रेस, केवल स्ट्रेस से 90 परसेंट बीमारियाँ हमारे पास होती हैं और 40 बीमारियों की जड़ है ये। स्ट्रेस कितना जड़ है? कितने बीमारियों का? 40 बीमारियों का जड़ है। तो इनको दूर करने के लिए ये Mindfulness meditation है और इसकी जगह पर हम जो अफर्मेशन करते हैं, माइंड का पैटर्न उस पर चलने के लिए होता है कि देखो इसको सोचो, इसको नहीं, इसको सोचो। तो जब इसको सोचने लगोगे तो आपका अलग का माइंडसेट बन जाएगा, आपका एक अलग माइंडसेट बनेगा। तो Mindfulness meditation से क्या होता है? क्या होता है? माइंडसेट, माइंडसेट बनता है, एटीट्यूड बदलता है। एटीट्यूड बदल करके जो पहले का, जो जिसकी वजह से आपको तनाव हुआ है, वो एटीट्यूड होता है। और जब हम Mindfulness meditation करते हैं, उसके साथ अफर्मेशन करते हैं, तो एटीट्यूड हमारा चेंज हो जाता है। तब हम रिलीफ में रहते हैं, हमें टेंशन नहीं रहता है। और इसके बाद जब विजुअलाइजेशन करते हैं तो आपका बिलीफ सिस्टम मजबूत होता है और जो चीज घटित नहीं हुई है आपके सामने, वो आपको लगता है घटित हो गई है। और ये बताया।